गाइस अगर आप लोगों ने भी नया चैनल क्रिएट किया है तो ये दो सेटिंग्स तो आपको करने ही एनी how, नहीं तो आपका जो चैनल है गाइस वो कोई फ़ायदा नहीं होगा। अगर आप सोचे हो कि हम आगे चल करके अर्निंग अच्छे खासे करेंगे, यूट्यूब से कमाई करते हैं, नया चैनल क्रिएट करते हैं, तो कोई भी फ़ायदा नहीं होने वाला है। आपको ये दो सेटिंग्स को एनी how करना ही है। पहला सेटिंग्स तो इंपॉर्टेंट है ही, लेकिन उससे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका दूसरा सेटिंग है। तो सबसे पहले जो आपका जो चैनल है गाइस, आप लोगों ने देखा होगा कि आपका जो चैनल है वो सर्च रिजल्ट पे नहीं शो करता होगा, तो वो आपको सही करना है, अपना चैनल को सर्च रिजल्ट पे लाना है। लोगों को आपका चैनल शो ही नहीं होगा तो लोग कहाँ से आपके चैनल पर विजिट करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, व्यूज़ आएंगे, कोई भी फ़ायदा नहीं होने वाला। तो आपको जस्ट क्या करना है अभी मैं आपको बताता हूँ, वैसे ही आपको स्टेप बाय स्टेप करने हैं, जिससे कि आपका भी चैनल जो है सर्च रिजल्ट पे शो होने लगेगा सभी की तरह। जिस तरीके से मेरा चैनल आप लोग सर्च करोगे तो आपको मेरा चैनल का जस्ट स्टार्टिंग का नाम डालोगे तो देख लेना मेरा आगे का सेंटेंस ऑटोमेटिकली आने लग जाएगा, ठीक है। तो उसी तरीके से आपको भी अपना चैनल को सर्च रिजल्ट पे लाना है, तो ये इंपॉर्टेंट है। इसको कैसे करना है आपको सर्च रिजल्ट पे, चलिए इसका सेटिंग समझते हैं। ओके, अब आपको जो है अपना फ़ोन को उठा लेना है। उठाने के बाद में जस्ट आपको यहाँ पर एक क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। करने के बाद में यहाँ पर आपको गूगल दिख रहा होगा, गूगल पे चले आना है एंड यहाँ से आपको सर्च कर लेना है यूट्यूब। यूट्यूब सर्च करोगे, अब आपको जो है यहाँ पर ही क्लिक करके रखना है एंड न्यू टैब पे आपको ओपन कर लेना है इसे। अब देखो यहाँ से हमारा जो चैनल है वो न्यू टैब पे ओपन हो चुका है। अब जस्ट आपको क्या करनी है, यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक करने हैं एंड यहाँ पर आपको दिख रहा होगा request desktop site. Request desktop site पे आने के बाद में आपको अपने जो है कॉर्नर पे क्लिक करना एंड यूट्यूब स्टूडियो को ओपन कर लेना है, ठीक है। यहाँ क्लिक करके रखना है एंड न्यू टैब पे आपको ओपन कर लेना है। कंटिन्यू स्टूडियो पे आपको क्लिक कर देना है। अब देखो यहाँ से जो आपका स्टूडियो ओपन हो चुका है। अब आपको यहाँ से क्या करना है, नीचे जो आपको कॉर्नर दिख रहा है यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। अब आपको जो है चैनल पर आ जाना है। चैनल पर आने के बाद में अब यहाँ पर आप लोग देखो यहीं पर जो मेन फंडा है गाइस यहाँ पे आपको लगाना है, ठीक है। जैसे कि देखो यहाँ पर जो आपका चैनल का कीवर्ड्स यहाँ पर आपको शो हो रहे होंगे, ये कीवर्ड्स आपको अपने चैनल पर एंटर करना है। जैसे जस्ट एग्जांपल आप लोग देख रहे हो मेरा चैनल का rehaanpop नाम है, तो मैंने जस्ट यहाँ पर दिया हुआ rehaanpop, रेहान, उसके बाद में पॉप स्पेस, फिर रेहान, rehaanpop, ठीक है, rehaanpop। मतलब लोग अलग-अलग तरीके से सर्च कर सकते हैं। तो आपको जस्ट ट्रिक लगाना है कि लोग किस टाइप से, अगर आपका कुछ और नाम है मनीष टेक या टेक्निकल, तो टेक्निकल मनीष, इस तरीके से आपको जो है अपना चैनल का कीवर्ड देना है। तो देख रहे हो यहाँ पर मैंने कितना कितना ट्रिक वगैरह लगाया हुआ अपना चैनल का नाम, चैनल कैसे बनाया। तो इस तरीके से आपको भी अपना चैनल का कीवर्ड डाल लेना है। अगले दिन से आप लोग खुद देखना आपका जो चैनल है नाम के आगे में आपको ऑटोमेटिकली यूट्यूब आपको सजेस्ट करेगा कि आपका ये चैनल का नाम है एंड आपका भी सर्च रिजल्ट पे अगले दिन से शो होने लगेगा। चलिए ये तो हो गया पहला ट्रिक। सेकंड ट्रिक गाइस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ये आपको सुन लेना ही है, उसके बाद ही आपको जाना है चैनल से, ठीक है।
तो सेकंड ट्रिक अब बताता हूँ। जस्ट अब आपको फिर से क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है, ठीक है। क्रोम ब्राउजर ओपन करने के बाद यहाँ पर फिर से आपको यूट्यूब सर्च कर लेना है। यूट्यूब सर्च करने के बाद में जस्ट आपको जो है यहाँ से जैसे ही आप न्यू टैब पे क्लिक करोगे, अब यहाँ से आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पर आपको जस्ट सिंपली यहाँ पर एक कॉर्नर पे क्लिक करना है अपने फोटो पे and manage your Google account, इस पे आपको चले जाना है, ठीक है। यहाँ से आपका न्यू पेज ओपन हो चुका है। अब आपको यहाँ से स्क्रॉल करना है एंड सिक्योरिटी दिख रहा होगा, इस पे आपको चले जाना है, ठीक है। सिक्योरिटी पे आने के बाद में अब देखो यहाँ पर ही आपका लिखा रहा है ना योर अकाउंट इज प्रोटेक्टेड, ठीक है, सी डिटेल। तो ये मेरा जो है गाइस अकाउंट मेरा प्रोटेक्टेड है, यानी कि 2 स्टेप ये वेरिफिकेशन मेरा किया हुआ है। देख लो आप लोग, आपको भी अपना जो अकाउंट है 2 स्टेप वेरिफिकेशन करना ही करना है गाइस, नहीं तो क्या होगा आपका जो चैनल है आगे मोनेटाइज नहीं होगा। अगर आप मोनेटाइजेशन के लिए अगर मान लो आपने सारा क्राइटेरिया पूरा कर लिया, 4000 घंटा, साथ ही साथ आपने 1000 सब्सक्राइबर भी कंप्लीट कर लिया है, लेकिन यहाँ पर ही जा कर के आपको गूगल 2 स्टेप वेरिफिकेशन एंड में मांगेगा, तो आपको ये कंप्लीट करना ही है, ठीक है। स्टार्टिंग में आप लोग कर लेना तो आपका ईजिली जो होता है मोनेटाइजेशन के लिए अप्लीकेबल हो जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम आगे चल के आपको दिक्कत नहीं होगा। और इससे एक फ़ायदा ये होता है गाइस कि इससे अगर आपका चैनल मोनेटाइज होता है, आगे चल करके आपका जो अकाउंट है वो हैक होने का चांसेस नहीं होता। कभी-कभी क्या हो जाता है, लोग उसे हैक कर देते हैं तो आपका अकाउंट अच्छा खासा चलता हुआ अकाउंट ख़राब हो जाता है, ठीक है। लास्ट में रोने लगते हैं लोग लोग कि मेरा अकाउंट हैक हो चुका है। तो इस तरह से दिक्कत से आप बच सकते हो। पहले क्या होता था, 2 स्टेप वेरिफिकेशन नहीं करने का हम लोग का प्रोसेस रहता था, यूट्यूब उतना स्ट्रिक्ट नहीं था, लेकिन जैसे जैसे अब दिन ब दिन अपडेट होते जा रहे हैं, कोई ना कोई तिगड़मबाजी लगा ही देते हैं अपने चैनल पर एंड उसके अकाउंट को हैक कर लेते हैं। तो इससे आप बच सकते हो। तो आपको ये 2 स्टेप वेरिफिकेशन को ऑन करना ही है। तो कैसे मैंने बताया, जस्ट आपको ऐसे ही कर लेना। तो उम्मीद करता हूँ गाइस इस वीडियो से आप लोग को हेल्प हुआ होगा, अब कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगी इस वीडियो से। तो मैं मिलता हूँ आप लोगों को किसी और सी नई सी इंटरेस्टिंग सी वीडियो के साथ में। चैनल पर मेरे नए आए गाइस तो जरूर से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही साथ वीडियो को लाइक करते ही जाना। चलिए मैं मिलता हूँ आप लोगों से अगली वीडियो पे।